हाय फ्रेंड्स, मैं हूं समरेश अग्रवाल और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं quick academy of video editing के आज के इस ट्यूटोरियल में। और जी हाँ, आज हम लोग सीखने वाले हैं adobe Premiere में intro text with cutout effect. तो इसके लिए हमें जाना पड़ेगा कहाँ पर, बताइए कहाँ जाना है? और हमें जाना पड़ेगा adobe Premiere की टाइमलाइन पर। तो चलते हैं adobe Premiere में।
Intro text with cutout effect बनाने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमारी जो क्लिप है जिस पे हमें इंट्रो बनाना है उसे सिलेक्ट कर लेंगे और उसे एक टाइमलाइन पे रख देंगे, जैसे कि यहाँ पर रखा हुआ है। अब उसके बाद आपको क्या करना है, इस क्लिप का उस जगह पे जाना है जहाँ पर आपको आ, टेक्स्ट लिखना है। जैसे कि अब मैं यहाँ पर देख रहा हूँ कि ये लड़का जीप में से बाहर निकला और निकलने के बाद यहाँ पर उसका पूरा फेस दिखाई दे रहा है, तो मैं यहाँ पर रुक गया। यहाँ रुकने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से इस क्लिप को एक आ, इमेज क्लिक करेंगे। इस क्लिप पे, इस जगह पे एक इमेज क्लिक करेंगे। देखें आप यहाँ पर एक इमेज आ गई। इस इमेज को मैं यहाँ पर इस क्लिप के ऊपर प्लेस कर देता हूँ और उसके बाद ये जो वीडियो क्लिप है इसको यहाँ से हम कट लगा देते हैं। कट लगाने के बाद ये क्लिप को हम यहाँ से सरका देते हैं। ठीक है, तो अब आपकी क्लिप जो है वो इस तरीके से दिखाई देगी। यहाँ पर ये लड़का आया और ये यहाँ पर होल्ड हो गया। होल्ड होने के बाद में थोड़ी देर तक ये होल्ड रहेगा और उसके बाद फिर यहाँ से प्ले हो जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से ये जो क्लिप है इसकी एक कॉपी और बना लेंगे जो इसके नीचे रखी है। उसके बाद यहाँ पर आई बटन से हम इस क्लिप को टेम्पररी डिसेबल कर देते हैं। ठीक, इसके बाद हमको क्या करना है, ये जो ऊपर हम लोगों ने एक क्लिप रखी है इमेज फाइल, इसको सिलेक्ट करके इस इफेक्ट कंट्रोल में जाना है। इफेक्ट कंट्रोल में जाने के बाद इसकी ओपेसिटी में जाएंगे आप और यहाँ से पेन टूल सिलेक्ट कर लेंगे और पेन टूल सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर इमेज को जो है कट करेंगे। तो कट करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस इमेज को थोड़ा सा जूम कर लेंगे ताकि हम क्लियरली कटिंग कर पाएँ। और उसके बाद जहाँ से कटिंग करना है उस जगह पे जाएंगे और यहाँ से हम क्या करेंगे, कट करना शुरू करेंगे। इसकी एजेस जो है प्रॉपर कट कर लेंगे। ठीक है, तो हम कट करते हैं। फास्टली मैं आपको ये कट करना इसको दिखा देता हूँ और उसके बाद हम लोग आगे जाएंगे। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर कि हम जो इमेज है उसको कट कर रहे हैं।
अब आप देख सकते हैं यहाँ पर कि आपका जो वीडियो है वो टोटली हमारा कटिंग हो चुका है और यहाँ पर ये शेप आपका क्रिएट हो गया। अब हम क्या करेंगे, ये जो क्लिप है इसको हम राइट क्लिक करेंगे और इसको यहाँ से नेस्ट कर देंगे। नेस्ट करने के बाद आप देखते हो कि आपकी क्लिप जो है वो आपको यहाँ पर एक कटिंग करके इमेज मिल गई है। उसके बाद हम ये नीचे वाली जो लेयर है इसको ऑन कर लेंगे तो आप देखेंगे हमारी क्लिप जैसी थी वैसी दिखाई दे रही है। पर इसमें फ़र्क क्या है कि ये जो इमेज है ये हमारे पास ऊपर में एक अलग से कटिंग करके दिख रही है। अब हम क्या करेंगे, ये जो नीचे वाली क्लिप है इसकी ओपेसिटी हम यहाँ से कम कर देंगे, नीचे वाली क्लिप की। जैसे ओपेसिटी आप देखो यहाँ से कम हो रही है, आपकी जो इमेज है वो आपको अलग से दिखाई देने लग गई। अब हमको क्या करना है, इस इमेज में cutout effect क्रिएट करना है। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, इफेक्ट कंट्रोल, इफेक्ट पैनल में जाना है और यहाँ पर हमें एक रेडियल शेडो, यहाँ पर देखिए हमने लिखा है शेडो, तो यहाँ पर आपको एक रेडियल शेडो इफेक्ट मिलेगा जो कि आपको आपकी इस क्लिप पर अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद हम क्या करेंगे, शेडो का जो कलर है सबसे पहले वो चेंज करेंगे। तो हम यहाँ से क्या करते हैं, शेडो कलर ले लेंगे वाइट वाला। अब वाइट शेडो लेने के बाद आप देखिए यहाँ पर एक शेडो आपको दिखाई दे रही है, लेकिन ये 50% ओपेसिटी में होने के कारण आपको थोड़ी सी ग्रेइश दिखाई दे रही है। तो हम इसकी ओपेसिटी कर देंगे फुल। उसके बाद यहाँ से हम शेडो की जो डायरेक्शन है उसको बैलेंस करेंगे ताकि ये आपका जो इफेक्ट है वो कटआउट जैसा दिखाई दे। इस तरीके से कुछ हमको चाहिए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से इसकी जो थिकनेस है वो भी यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं और थिकनेस भी हमको इतनी रखना है कि वो प्रॉपर कटआउट जैसा दिखाई दे, उस तरीके से हम इसको रखेंगे। तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारा एक इफेक्ट जो कटआउट का था वो तैयार हो गया। तो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि इमेज में हमने एक कटआउट का जो फील है वो तैयार कर लिया। अब इसके बाद जो हमें काम करना है वो है हमें यहाँ टाइटल टेक्स्ट क्रिएट करना। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, टी टेक्स्ट लेयर पे जाएंगे और एक टेक्स्ट लिख लेंगे, यानी कि इसका नाम। अब इस बंदे का नाम क्या है ये तो मुझे पता नहीं, मैं एक नाम लिख देता हूँ यहाँ पे राजीव। और उसके बाद यहाँ से ये जो टेक्स्ट है इसका जो भी हमको यहाँ से चेंजेस करना है, जैसे फॉन्ट चेंज करना है तो मैं यहाँ से कोई एक फॉन्ट ले लेता हूँ। यहाँ से हमने एक फॉन्ट चेंज किया इसका कोई भी, तो जैसे कि मैं यहाँ पर ले लेता हूँ सेंचुरी गॉथिक बोल्ड ले लेता हूँ, ठीक है। अब ये वाला जो फॉन्ट है इसको हम इसकी जगह चेंज करेंगे, यहाँ पर इसको रख देंगे इस तरीके से।
और इसका स्केलिंग थोड़ा सा बढ़ा देते हैं और इसको यहाँ ले जाते हैं, ठीक है। इस क्लिप को हम यहाँ रख देते हैं, ठीक है। ये हमने अभी इसको बेसिकली एक टेक्स्ट लिखना था, लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, इस टेक्स्ट को थोड़ा सा एनिमेशन दे देंगे, ठीक है। लेकिन इस टेक्स्ट को एनिमेशन देने से पहले हम ये जो नीचे में हमारी इमेज लेयर है इसको एनिमेट करेंगे। तो इसको एनिमेट करने के लिए इस लेयर को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर मोशन में जाएंगे और मोशन में यहाँ से स्केल, पोजीशन और रोटेशन ये तीनों पे की फ्रेम को एक्टिवेट कर देंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसकी लास्ट में जाएंगे, यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, यहाँ से की फ्रेम को एक्टिवेट कर देंगे, ठीक। उसके बाद हम पोजीशन में, जैसे यहाँ पर अगर मैं जाता हूँ लास्ट में, इस क्लिप के एंड में जहाँ हमने की फ्रेम लगाया है, यहाँ पर इस पोजीशन पे मुझे जाना है। यहाँ जाने के बाद हम क्या करेंगे, इसकी स्केल जो है या तो अप करना है या डाउन करना है। तो मैं यहाँ से इसकी स्केल जो है अप कर देता हूँ इस तरीके से, और उसके बाद इसकी जो पोजीशन है इसको भी थोड़ा सा चेंज करता हूँ, ठीक है। तो आप अब देखेंगे कि आपकी ये जो टेक्स्ट सॉरी आपकी इमेज फाइल जो है उसमें थोड़ा सा एनिमेशन क्रिएट हो गया है। अब उसके बाद हम जाएंगे हमारे टेक्स्ट लेयर पे, और टेक्स्ट लेयर पे भी जाके हम क्या करेंगे, इसको एनिमेट करेंगे। तो हम सबसे पहले यहाँ से पोजीशन, स्केल और रोटेशन ये तीनों वैल्यू को हम यहाँ पर एडजस्ट करेंगे। तो यहाँ से मैं स्केलिंग कम कर दे रहा हूँ और इसकी पोजीशन जो है वो थोड़ी सी यहाँ पर सरका के इसके पास रख देता हूँ, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसके एंड में जाएंगे। यहाँ हमने गलती क्या की, हमें स्केलिंग बढ़ानी थी, मैंने कम कर दिया है। तो यहाँ पर हम बढ़ा देते हैं स्केलिंग और यहाँ जाते हैं इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, एंड में जाएंगे इस क्लिप के, और एंडिंग में हम यहाँ पर की फ्रेम लगा देंगे इस तरीके से। और उसके बाद क्योंकि हमारा जो इमेज है इसको इसको हमने ऊपर की तरफ आने वाला किया है, इस इमेज को हमने क्या किया है, जूम आउट किया है। तो हम अब हमारे टेक्स्ट को क्या करेंगे, जूम इन करेंगे, मतलब उल्टा इसको हम पीछे की तरफ लेके जाएंगे इस तरीके से। और इसकी पोजीशन जो है ये पहले जहाँ थी वहीं पर इसकी पोजीशन कर देंगे इस तरीके से। तो अब आपका टेक्स्ट जो है ये कैसे दिखाई देगा, आपका इमेज जो है वो बड़ा हो रहा है और टेक्स्ट जो है वो छोटा हो रहा है, ठीक है। अब आप इसमें और भी कुछ अगर क्रिएशन करना चाहते हैं तो क्या करना है, मैं इसके अंदर रोटेशन जो है इस रोटेशन की वैल्यू भी थोड़ी सी चेंज करता हूँ। यहाँ पर स्टार्टिंग में हम रोटेशन रखते हैं इसका फाइव का, मतलब आपको दिखाई देगा आपका टेक्स्ट जो है ये थोड़ा सा इस तरीके से रोटेटेड है, मतलब घुमा हुआ है। और यहाँ जब जाते हैं हम लोग एंडिंग में तो इस जगह पे हम इसका जो टेक्स्ट का वैल्यू है रोटेशन का वो कर देते हैं माइनस फाइव। तो आपका जो ये टेक्स्ट है वो इस तरीके से आपका यहाँ पर थोड़ा सा घूम जाएगा। तो आप देखें ये टेक्स्ट आपका इस तरीके से घूम रहा है, ठीक है। तो अभी एक बार प्ले करके देखते हैं कि हमारा इफेक्ट कैसे बना है। तो यहाँ पर देखिए आप, ये इफेक्ट ऐसे लड़का गाड़ी से उतर रहा है और उतरने के बाद अचानक यहाँ पर वो हमारा टेक्स्ट आ जा रहा है। और फिर भी ये थोड़ा सा खाली खाली लग रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, हमने यहाँ पर एक एलिमेंट लिया हुआ है, वो एलिमेंट है, यहाँ पर हमने क्या किया है, एक ब्रश्ड एलिमेंट लिया हुआ है, एलिमेंट लिया हुआ है इस तरीके से। एक ब्रश्ड एलिमेंट को हम लोग यहाँ से कट कर देते हैं। तो हम क्या करेंगे, इसको यहाँ जो हमारा टेक्स्ट लेयर है इसके नीचे की तरफ इसको रख देंगे और इसको ओरिजिनल फ्रेम में लाने के लिए हम इसको क्या करेंगे, जूम कर लेंगे यहाँ। उसके बाद हमें को, क्योंकि ये राइट साइड में इफेक्ट आपका दिखाई दे रहा है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ इफेक्ट पैनल में जाके यहाँ से फ्लिप का इफेक्ट ले लेंगे और इसको हम कर देंगे हॉरिजॉन्टल फ्लिपिंग, मतलब ये आपको दूसरे साइड में दिखाई देगा। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर इफेक्ट में से एक इफेक्ट ले लेंगे, वो रहेगा आपका अल्ट्रा की इफेक्ट, जो कि क्रोमा को रिमूव करने के लिए हम यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर अल्ट्रा की इफेक्ट जब हमने अप्लाई कर दिया तो यहाँ से आपको कलर पिकर मिलेगा, इसको यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। अब आप देखिए आपका जो ग्रीन कलर था वो निकल गया और यहाँ पर ये जो ब्रश इफेक्ट है वो आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। अब आप इस इफेक्ट की पोजीशन को यहाँ से सेट कर सकते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पर जाता हूँ इस तरीके से और इसको थोड़ा ऊपर ले लेता हूँ ऐसे। अब आप देखेंगे कि ये इफेक्ट यहाँ कितना अच्छा दिखाई दे रहा है। अब ये एक ही बार आ रहा है तो हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पर इस लेयर पे कॉपी कर लेंगे दो तीन बार चार बार इस तरीके से, और फिर इसको प्ले करके देखेंगे तो ये आपका इफेक्ट इस तरीके से दिखाई देने लगेगा। ठीक है, अब ये तो हमारा एक इफेक्ट तैयार हुआ बेसिक, जैसे कि यहाँ से हम आ रहे हैं और आके यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ introduction हो रहा है, राजीव नाम इसका हमने दिया हुआ है और उसके साथ ये एक इफेक्ट तैयार हुआ। लेकिन अगर आप इसमें भी संतुष्ट नहीं है और आपको और क्रिएशन करना है तो आपको क्या करना होगा, ये जो दोनों लेयर है इसको हम ऊपर कर देते हैं। ठीक है, और उसके बाद हम क्या करेंगे, हमारा जो यहाँ पर एक आ, डाटा है इसके अंदर हमने क्या किया है कि एक पीएनजी फाइल यहाँ पर ली है, ठीक है। वो फाइल है कुछ इस तरीके की, ये है इंक स्प्रेड इफेक्ट। कौन सा इफेक्ट है? Ink spread effect. ये इफेक्ट को हम रख देंगे यहाँ नीचे, हमारे इमेज के नीचे। तो आपको ये इफेक्ट यहाँ दिखाई दे रहा है लेकिन ये पीछे छुप गया। तो हम ये इफेक्ट को इस तरीके से यहाँ से स्केल करके इसकी पोजीशन यहाँ से थोड़ी सी चेंज करके ऐसे दिखा सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद इसको थोड़ा सा हम रोटेट भी कर सकते हैं अगर हमें ज़रूरत है तो, इस तरीके से, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, अभी इसको यहाँ से रोटेशन का ऑप्शन दे देते हैं। अब रोटेशन यहाँ से कैसे देंगे हम, यहाँ से की फ्रेम लगा दिया हमने और इसको एंड में लेके गए। एंड में जाने के बाद यहाँ से इसकी वैल्यू जो है ये चेंज कर दिया हमने, तो ये हो गया रोटेट। तो अब आप देखेंगे यहाँ पर वो आपका जो पीछे एलिमेंट लगा है वो भी रोटेट हो रहा है, लेकिन अब ये ब्लैक कलर में है तो ब्लैक कलर काफ़ी अच्छा नहीं दिखता। तो हमें क्या करना है, इसको कलर को चेंज करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इफेक्ट पैनल में जाएंगे वापस। यहाँ से इफेक्ट पैनल में जाने के बाद यहाँ पर हम ले लेंगे चेंज कलर। यहाँ पर एक ऑप्शन आता है change colour, change to colour. ये जो ऑप्शन है ये हम अप्लाई करेंगे इस पीएनजी फाइल पे, और उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा फ्रॉम टू। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से कलर पिकर लेंगे और हमको कौन सा कलर यहाँ से चेंज करना है, ब्लैक। तो हमने यहाँ पे ब्लैक कलर को सिलेक्ट कर लिया और उसकी जगह हमें कौन सा कलर देना है, तो मैं यहाँ पर अभी रेड कलर को ही सिलेक्ट करता हूँ, ये वाला। लेकिन यहाँ पर आपको दिख रहा है कोई चेंज नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि यहाँ पर चेंज के ऑप्शन में हमको ह्यू, लाइटनेस और सैचुरेशन तीनों को चेंज करना है। जैसे ही हम चेंज करेंगे आपको दिखेगा कि बैकग्राउंड में जो ये आपने पीएनजी फाइल रखी थी ये भी यहाँ पर चेंज हो गई है और इसका कलर यहाँ से चेंज हो गया। तो आप देखें अभी ये इफेक्ट आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब ये वाला यहाँ से कॉपी जो है वो हट गया है, तो मैं यहाँ पर वापस दो कॉपी कर देता हूँ, ठीक है। तो ये चार बार आएगा इस तरीके से इफेक्ट, ठीक। और उसके बाद यहाँ पर जो एक कमी है वो है कि यहाँ हमें एक फ्लैश चाहिए जहाँ पर ये इफेक्ट आ रहा है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमारे पास जो बीन है इसमें हम क्या करेंगे, एक कलर मैट ले लेंगे वाइट कलर का। ये यहाँ से हम इसका कलर चेंज करके वाइट कर देते हैं, ओके। तो यहाँ आपका एक कलर मैट आ गया और इस कलर मैट को यहाँ हमारे क्लिप के ऊपर प्लेस कर देते हैं, ठीक है। और ये ले लेंगे यहाँ से थोड़ा सा, बाकी का एरिया हम क्या करेंगे, कट कर देंगे इसमें से। और इस कलर मैट का हम क्या करेंगे, यहाँ से जो टाइमलाइन है इसको हम थोड़ा सा चौड़ा कर लेंगे और उसके बाद यहाँ से पेन टूल लेके ये जो रबर बैंड आपको यहाँ दिख रहा है इसको हम क्या करेंगे, एक साइड से ऐसे खींच देंगे और फिर ये साइड पे भी की फ्रेम लगा के इसको खींच देंगे। तो ये आपका जो इफेक्ट है वो इस तरीके से दिखाई देगा, जैसे यहाँ पर एक फ्लैश आ रहा है और उसके बाद ये इफेक्ट यहाँ पर तैयार हो रहा है। और ये सेम इफेक्ट हम क्या करेंगे, अब कॉपी कर लेंगे और कॉपी करके इस इफेक्ट को पेस्ट कर देंगे इसके एंड में, ठीक है। यहाँ पर हम इसको पेस्ट कर देंगे। अब यहाँ पर पेस्ट करने के बाद इसकी जो सेंटर पोजीशन है वो आपको मिला देना है इस तरीके से, और उसके बाद देखिए आपका ये जो इफेक्ट है वो तैयार हो गया। अब आप ये इफेक्ट को प्ले करके देखिए किस तरीके से आपका ये इफेक्ट बना है और कैसा दिखाई दे रहा है। तो कैसा लगा ये इफेक्ट आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं।
तो है ना आसान adobe Premiere में cutout effect बनाना। तो जल्दी से आप हमारे इस चैनल को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि और भी लोग हमारे साथ जुड़ सके और नई-नई जानकारी ले सके। तो आप भी और नई ट्रिक्स सीखने के लिए हमारे इस channel quick academy of video editing के साथ में जुड़े रहें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। तो जल्दी ही हम वापस मिलेंगे नए ट्यूटोरियल के साथ। Bye bye.
Audio Jungle.